Good morning guys, कैसे हैं आप लोग? Hope you all guys are fit and fine. Hello my dear friends, क्या आप लोगों को मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है? I am audible, visible, everything is झमाझम। J two C two, let me know guys, hurry up hurry up hurry up, जल्दी से आप लोग मुझे बताएं, जल्दी से आप लोग जुड़ें और आइए हम लोग सेशन को सेशन को झमाझम आगे बढ़ाएं। Guys, everything is fine, you guys are ready? जल्दी से मुझे कमेंट में लिखकर बताइए कि yes AV is fine, sir हम लोग रेडी हैं और एवी फाइन है। Let me know. Great. So my dear friends, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया है कि हम लोग इस ऑसम सीरीज में, यस ओके ऑडिबल, यस मैं आपको सुन पा रहा हूँ, fine great. So very very good morning, very good morning, very good morning. जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए और हम लोग सेशन को आगे बढ़ाते हैं। Great, hurry up guys, join me as soon as possible, be fast. My dear friends, हम लोग एक ऑसम सीरीज में स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहे हैं। Right now we are going through January 2022। हम लोग जनवरी 2022 के कंटेंट कर रहे हैं, environment के, Geography के। गुड मॉर्निंग आंचल। और फिर हम लोग मंथ ऑफ फेब मैं आपको बताते रहूंगा कि कैसे कैसे हम लोग आगे मूव करने वाले हैं। ओके, मुझे आप बता दीजिए एवी इज फाइन, आप मुझे सुन पा रहे हो? एवी इज फाइन, आप मुझे सुन पा रहे हो, देख पा रहे हो? Please write in comment section and let me know AV is fine, ताकि मैं सेशन को एक रिदम में। Very very good morning Pradyumna, great, thanks for info. So my dear friends, मैंने आपको बताया है कि हम लोग एक ऑसम कंटेंट करने वाले हैं। Myself Ajit Tiwari, having experience more than 16 years, mentored more than 10 lakh students online, offline, worked as a senior faculty in top institute of Delhi.
Guys, my lectures are fused with the memory tricks, और आप जानते हो the more you interact the more you learn. जितना आप इंटरेक्ट करोगे, एंड गाइज ये आपने ऑब्जर्व किया है, चाहे वो 9 पीएम की शंकर ias कंप्लीट environment की सीरीज हो, चाहे मॉर्निंग की ये आपकी current affairs, annual current affairs on environment and geography की सीरीज हो, how we are interacting and how we are imparting conceptual stability and interlinking of concepts, ये आपसे मैंने बताया है। तो गाइज आज लेक्चर 5 मैं ले रहा हूं of this series. My dear friends, on this channel जहां पे आप अभी मुझे देख रहे हो, daily 9 PM I am going through the awesome session, awesome series live of complete 8th edition, 8th revised edition of Shankar ias. आप सब लोगों का इस पे बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपके पास प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है my dear friends, so complete geography optional, GS geography, physical geography, Indian geography, world geography, है ना, ecology, environment, my dear friends के कोर्सेज यहाँ अवेलेबल है। Awesome notes, awesome PDF, highly updated content आपके लिए मैंने गाइस दिया है। क्लियर माय डियर फ्रेंड्स? अगर अभी तक आपने मुझे unacademy पे फॉलो नहीं किया है, so follow me on unacademy dot com slash at the rate Ajit live. Very very good morning. जल्दी से आप लोग जुड़ते जाएं। तो हम लोग environment Geography की बात कर रहे हैं। आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, नीचे लिंक दिया हुआ है। तो हम current affairs सेगमेंट को देख रहे हैं। Guys, for one stop solution complete syllabus का कवरेज रिक्वायर्ड है और एक ह्यूज एक्सपीरियंस के बाद हमारी ऑफलाइन की टीम आपके लिए ऑनलाइन अवेलेबल है। Listen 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 my friends, आज 4 फेब को 5:30 बजे मैं आपसे एमसीक्यूज कराने वाला हूं। Most important MCQs on environment and geography, and please listen very carefully. Please listen very carefully. Lakshmi, Himanshu, good morning. ये मत सोचना, लर्नर्स, विद्यार्थी ये सोचते हैं कि एक दिन syllabus पूरा होगा और फिर मैं प्रिपरेशन स्टार्ट करूंगा। Guys, it is not so. जिस दिन आपकी ऑल इंडिया रैंक आएगी सिंगल डिजिट, उस दिन भी आपके प्रिपरेशंस कंप्लीट नहीं हुए होंगे। Are you getting?
मतलब, मतलब आप साथ साथ एमसीक्यूज करते जाएं, it is also a part of your learning. ये भी लर्निंग का पार्ट है, इस बात को समझें, है ना। फिफ्थ फेब एमसीक्यूज पार्ट 2, तो हम लोग 4, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ, 4 से 8 तक हम लोग डेली 5:30 पी एम इस एमसीक्यू सीरीज को करने वाले हैं। फोर्थ फेब टू एट्थ फेब हम लोग गाइस इस सीरीज को करने वाले हैं। Clear? So my dear friends, free live session आपके लिए अवेलेबल है। आज ही आप इसे ओपन करें, मेरे प्रोफाइल पर जाएं, अजीत लाइव कोड यूज करें और अनलॉक करें। मैं अभी टेलीग्राम चैनल में लिंक शेयर कर दूंगा। Clear? So my dear friends, Unacademy का ऑफर चल रहा है, flat 22% plus 10% combo. Oh my god, awesome discount आपके लिए चल रहा है guys. Use code Ajit live for your one stop solution. My dear friends, her Sunday 11 A M combat है आपके लिए। New channel we are going to launch, iconic subscription में आपको live mentorship, mains question answer writing, study planner and open house with educators. ठीक Tanveer, surely and certainly we are going to complete it in a awesome manner, है ना। बस आप आराम से करते हैं। आपके प्रीलिम्स के पहले जितने लोग प्रीलिम्स 2022 दे रहे हैं या 23 दे रहे हैं या 24 दे रहे हैं, for you all guys this series of current affairs and series of Shankar IAS taking at 9 PM is very very important. Please don't skip, please don't miss. अब मैं आपसे कुछ राइटिंग के क्वेश्चंस भी कराऊंगा। नाइन्थ फेब को न्यू बैच आ रही गाइस, बैचेस आर कमिंग, उसके लिए वेट ना करें। Best is go for your combo offer, complete OSS, use code Ajit Live and proceed to pay and go for your one stop solution. My dear friends, आइए जल्दी से हम सेशन को आगे बढ़ाएं। हमने पिछले कुछ क्लासेस में बहुत सारे टॉपिक्स कवर किए हैं और हम बहुत सारे टॉपिक्स करने वाले हैं। ठीक, target is to give you OSS, that is my dear friends one stop solution, जो कि मैं आपको देने वाला हूं। My dear friends, listen very carefully and be ultra attentive. कल आपसे बात हुई थी why Nusantara Why Nusantara is in news, where it is located? Guys hurry up, try to answer. Why Nusantara is in news, where it is located? जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में गाइस लिखकर बताएं। हरी अप। बिल्कुल Himanshu, well done Himanshu. It is in Indonesia. ये इंडोनेशिया का, इंडोनेशिया का न्यू कैपिटल है। बिल्कुल Aanchal, new capital of Indonesia. My friends, क्या नुसांतरा को आपने मैप में ढूंढने का प्रयास किया है? यस नो, ठीक। It is also called as East, East Cali, East Kalimantan, है ना गाइस। पहले कैपिटल क्या था? What was earlier capital of Indonesia? What was earlier capital of Indonesia? ठीक, बिल्कुल जकार्ता। ठीक, जकार्ता सिंस 1949 से है। My friends, why Jakarta is replaced by Nusantara? A, A because of financial issues, B because of environmental issues, C because of high population pressure, D because of small size and it is sinking underwater. Select the correct code. My dear friends, अगर मैं आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछूं, but obvious, obvious all of the above are the answer. Have a look here. ये आपको नुसांतरा का बिल्डिंग दिख रहा है, ठीक। So my friends, Nusantara is the new capital of Indonesia. Earlier it was Jakarta. ठीक, ईस्ट कैलिमेंटन और Jakarta is located on Borneo Island. ठीक, shifting was announced in 2019 because of environmental, because of financial, because of pollution, because of pollution being one of the most densely populated, because of small size, okay, densely populated, so huge burden is there. और साथ साथ by 2050 it is expected to go underwater. OMG. तो ये सारी बातें इनको शिफ्ट करा रही है। गाइस, क्या सारी बात हमें याद आ रही है? यस और नो। ब्राजील ने भी कैपिटल चेंज किया है, मैंने आपसे बताया था, है ना, कि ब्राजील ने भी कैपिटल चेंज किया था, Rio de Janeiro to Brasilia.
ठीक, मोर सेंट्रली लोकेटेड। नाइजीरिया ने भी अपने कैपिटल को चेंज किया था लागोस टू अबुजा। कजाकिस्तान ने भी चेंज किया था अल्माटी टू नूर सुल्तान, और म्यांमार ने रंगून टू नेपिडियो। तो ये आपको कुछ इंपॉर्टेंट केसेस मैंने आपको कल बताई थी। क्लियर है गाइस? गाइस आजकल एक मूवी बड़े भारत में धूम मचा रही है, एक मूवी बड़े भारत में धूम मचा रही है कई भाषाओं में, पुष्पा, है ना। लोग इसके सॉन्ग्स पे पता नहीं क्यों भारत में एक वायरल फीवर का दौर चलता है जो है, है ना। तो गाइस आखिर ये मूवी किस पे आधारित है? क्या इस मूवी का कोई लेना देना रेड सैंडर से है क्या? ठीक, मालूम चला कि कोई क्वेश्चन सेटर इसका फैन हो रहा है। इसका साइट्स का स्टेटस क्या है? अब मूवी फेमस हुई तो हम लोगों को, मूवी फेमस हुई तो हम लोगों को इसे कैसे समझना है, है ना। इसका साइट्स स्टेटस क्या है? IUCN रेड लिस्ट क्या है? Significance of, significance of red sanders, ये सारी बातें हम लोग एक एक करके समझने वाले हैं। सारी बातें एक एक करके हम लोग समझने वाले हैं। इतनी बात क्लियर हुई है ना? चलिए मैं आपके कमेंट देख, जल्दी से आप, जल्दी से आप अपने कमेंट लिखें, मैं आपके कमेंट चेक करने का प्रयास कर रहा हूं। सो गाइस अगर मैं रेड सैंडर्स की बात करूं, have a look here on screen, ये आपको साफ-साफ स्क्रीन पर विजिबल है। IUCN category of red sandal और red sandalwood into endangered, endangered according to red list of IUCN, endangered according to red list of IUCN।
है ना। हमें सिर्फ इकोलॉजिकल एंगल, हमें सिर्फ इकोलॉजिकल एंगल गाइस उसका देखना है। क्लियर? क्या हम इतनी बात समझ पा रहे हैं? यस और नो? इतनी बात हम समझ पा रहे हैं? यस और no? My dear friends, listen very very carefully. ठीक, चलिए guys, have a look here. The IUCN category of red sandal is endangered. Endangered category in red list. Screen पर आपको रेड सैंडल दिख रहा है। Species is scientifically called Pterocarpus santalinus. Tree को भी नहीं मालूम है कि इन लोगों ने मेरा कितना खतरनाक नाम लिया है। बिल्कुल प्रद्युम्न बता रहे हैं कि भाई ये लिमिटेड है, एक सर्टेन रीजन में कंफाइंड होने को ही बोलते हैं endemic. It is endemic tree species. ठीक, geographical range is restricted to Eastern Ghat. ये ईस्टर्न घाट में सीमित है, ईस्टर्न घाट में सीमित है। ठीक है, इंडिया के ईस्टर्न घाट में आपको ऑब्जर्व करना है रेंज को, रीजन को, कि ईस्टर्न घाट में कौन सा क्षेत्र गाइस 2018 में ये आंध्र प्रदेश के आसपास के क्षेत्रों में it was near threatened in 2018। 1997 में there was a movement of celebration जब एंडेंजर्ड कैटेगरी लिफ्ट हो गई। गाइस यही तो हमारी प्रॉब्लम है, यही तो हमारी समस्या है, है ना, कि पहले हम लोग स्पीसीज से करते हैं ओवर एक्सप्लोटेशन और फिर स्टार्ट करते हैं कंजर्वेशन। लास्ट थ्री का इतना इसका डिमांड है इंटरनेशनल मार्केट में, चाइना में एंड सो ऑन, कि पिछले तीन जनरेशन में, थ्री जनरेशन में 50 टू 80%, माय गॉड, 50 टू 80% इसका पॉपुलेशन ड्रॉप कर गया guys. Can you believe? Only in last three generation drop in 50 to 80% of its population. सोचिए आप, ये देखिए आप। So again enter into endangered category.
साइट्स मैं आगे आपको इसी सीरीज में, शंकर वाली सीरीज में भी कराऊंगा। अगर मैं साइट्स की गाइस इंटरनेशनल ट्रेड में ये बिल्कुल बैन है, ठीक। हार्वेस्ट ऑफ ट्री सिर्फ रेस्ट्रिक्टेड राज्य तक है, लेकिन इसकी इलीगल इंटरनेशनल ट्रेड हो रही है, जैसा कि आपने देखा साइट्स के अपेंडिक्स 2 में इट इज मेंशन। हम डिस्कस करेंगे कि why CITES is called Washington Declaration. My dear friends, have a look on screen. Red sanders is listed in Appendix 2 of CITES. As a result, it is banned from international trade. और आप देख रहे हो कि हार्वेस्ट ऑफ ट्री लिमिटेड है स्टेट्स में, but there is illegal practice. हमें ये बात समझने की जरूरत है। आइए जरा थोड़ा सा प्रकाश मैं आपके रेड लिस्ट पर डाल दूं। मेंटेन बाय आईयूसीएन, यहाँ पे कम बात करूंगा। List of flora and fauna species, ठीक, on the basis of conservation, ठीक। अभी मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको एक ग्राफ दिखा दूं और ज्यादा बात मैं आपसे करूंगा जब मैं बायोडाइवर्सिटी के चैप्टर्स डील कर रहा हूंगा, then I will discuss in great detail. E X symbol for extinct, चाहे मोआ हो, वुली मैमूथ हो, पैसेंजर पिजन हो। E W extinct in wild, C R critically endangered, सिर्फ 50 मैच्योर्ड इंडिविजुअल्स हैं। एंडेंजर्ड सिर्फ 250 मैच्योर्ड इंडिविजुअल्स हैं। वल्नरेबल अराउंड 10,000 मैच्योर्ड इंडिविजुअल्स हैं, less than, near threatened and so on list concern. ये कुछ आपके पास आईयूसीएन की कैटेगरीज हैं। भाई इतनी, इतनी डिमांड क्यों है? रेड सैंडर्स का डिमांड पूरे चाइना में, जापान में, कॉस्मेटिक्स, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज, बहुत बड़ा market, furniture, wood craft, musical instrument, ये सब, ये सब आपको गाइस दिख रहा है। See how beautiful is the log, कितना खूबसूरत गाइस ये लॉग है। इतनी बात समझ में आ रही है? यस नो। आप देख रहे हो पिछले 2 साल में बहुत सारी रिपोर्ट क्लाइमेट के रिगार्डिंग आई है, वार्मिंग के रिगार्डिंग आई है, टेम्परेचर हाई से ग्लेशियर्स का मेल्ट होना, सी लेवल का राइज होना। वैसे ही एक आपके पास रिपोर्ट है। तो गाइस मैं आपसे बता रहा था कि how, how warming is affecting 2021 के हॉटेस्ट ईयर होने से कैसे फॉरेस्ट फायर की, ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड की, melting of Arctic Antarctic glaciers की, मेल्टिंग ऑफ एल्पाइन ग्लेशियर्स की, सी लेवल राइज की, increase frequency of tropical cyclone की, नंबर ऑफ इवेंट्स हम लोगों ने गाइस ऑब्जर्व किया है, है ना। सो, सो हाउ ये वार्मिंग ने हमें कई स्फेयर में गाइस प्रोवाइड किया है, हमें प्रभावित किया है। आइए इस पे चर्चा करते हैं। Report made public by Copernicus climate change service, ये यूरोपियन यूनियन प्रोग्राम है, पाया कि 2021 fifth hottest year on the earth. ऐसी बात मैंने आपसे कल वाली रिपोर्ट में भी किया था, आईएमडी की रिपोर्ट में, ठीक। क्यों भाई? लगातार rise in green house gas emissions. Green house gas are those gases which are transparent to incoming solar radiation. वो सन की इनकमिंग रेडिएशंस को बोलेंगी जाओ जाओ, उनको आने देंगी। जब ये शॉर्ट वेव्स सरफेस को स्ट्राइक करने के बाद लॉन्ग वेव्स के फॉर्म में एमिट होंगी तो उनको एब्जॉर्ब करेंगी, और उनको एब्जॉर्ब करेंगी तो लोकल रीजनल वार्मिंग कॉज करेंगी। साइंटिस्ट ने वार्न किया कि भाई ये अर्थ को इस तरह डैमेज करेगा कि ये डैमेज अब रिकवर नहीं होगा, ये डैमेज अब रिवर्सिबल नहीं होगा। Mean global temperature was between 1.1 to 1.2 degree centigrade higher in 2021. सोचिए आप, पेरिस क्लाइमेट चेंज के टारगेट्स हम पूरा नहीं कर पा रहे हैं, है ना। टेम्परेचर चेंज होते जा रहा है, टेम्परेचर लगातार राइज हो रहा है। My friends, number of natural और एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स, ये दोनों इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं। साइंटिस्ट ने पाया कि अगर एवरेज टेम्परेचर राइज सरपासिंग 1.5 डिग्री, ये देखो आप, तो हमारी मदर अर्थ को ये मल्टीपल डैमेज कॉज करेगा, डेट्रीमेंटल एनवायरमेंटल इंपैक्ट कॉज करेगा in number of spheres. Heat waves की फ्रीक्वेंसी बढ़ेंगी, नॉर्थ अमेरिका में भी in the region of Mediterraneans. 2021 चूंकि ये यूरोपियन स्टडी है तो ज़्यादा इनका फोकस यूरोप पे है। ये देखो आप, तो सिर्फ आप इंडिया को लेकर ही परेशान ना हो। 2021 was another year of extreme temperature, hottest summer in Europe. सोचो आप, high temperature in North America, heat waves in Mediterranean. Guys ये चीज आपको दिख रहा है कि कैसे European flood, heavy rainfall, Sicily in Italy, hottest temperature recorded in history in Europe. आप इटली के साउथ में चुन्ना सा आइलैंड देखना, सिसिली। ये मिस्टर चिंटू लाल का मून वॉक चल रहा है, है ना। अगर हम नॉर्थ अमेरिका की बात करें, several regions of North America, North East Canada, वहां भी टेम्परेचर एक्सट्रीम्स एनोमली हो रही है, ठीक। Heat waves caused June to be the warmest on the record. तो सोचिए आप, हाई लैटिट्यूड्स पे भी टेम्परेचर का हाई होना। गाइस इसमें सिसिली कौन सा है? A B C D is none. मैं आपको बिल्कुल नहीं बता रहा, Geography के क्लासेस में हम लोगों ने किया है, ठीक। जल्दी से इस बात को समझते हुए हमने देखा कि भाई लगातार CO2 का बढ़ता हुआ एमिशन, CO2 एक wide main important green house gas है, और हम, हम शंकर ias सीरीज में समझ रहे हैं कि what are the factors responsible. Burning of fossil fuel, deforestation एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। Rising rate increase was slightly less as compare to, और आप जानते हो methane second important green house gas है, तो CO2 और methane, this two are most important greenhouse gas responsible for global warming, भूमंडलीय तापन। This global warming will have global effect, चाहे वो कॉन्टिनेंट्स का, महाद्वीपों का, कॉन्टिनेंट का इंटीरियर हो, वहां पे ये drought, land use change, desertification, coastal area में फ्लडिंग का होना, ग्राउंड वाटर का चेंज होना और सी लेवल राइज का होना, कोस्टल एरिया में फ्लड का होना। See the extreme event in the interior of continents, it is causing drought, सूखा।
On the other hand in coastal area it is causing flood. My friends, हर तरह यूरोप ही नहीं, हमने अपने दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों में भी मिसमैनेजमेंट, एनवायरमेंटल नेग्लिजेंस जैसी बात देखी है। नजफगढ़, नजफगढ़ का झील चर्चा में है। हमारे एक फेमस क्रिकेट प्लेयर वीरेंद्र सहवाग यहीं से हैं। नजफगढ़ का झील फेमस क्यों है, न्यूज में क्यों है, why this lake is important? Guys आप पढ़ोगे, मैंने, मैंने शंकर आई सीरीज में पढ़ाया है कि किडनी ऑफ नेचर कौन। Please do write in comment segment, comment segment में लिखकर बताएं कि नेचर का किडनी कौन। वेटलैंड, दलदल, zone of transition between land and aquatic ecosystem, जो कि एक इकोटोन है। बिल्कुल हिमांशु, सुनीता वेल्डन। ये नजफगढ़ झील एक trans boundary, trans boundary wetland है। अब आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ देंगे, ध्यान सुना, ध्यान सुना। रिसेंटली नजफगढ़ झील which is a trans-boundary wetland located at border of Delhi and Haryana is in news. Consider the following statements. Guys, ध्यान सुनना, मैंने आपसे पूछा कि consider the following statements. Statement number 1, lake is under, जो दिल्ली और हरियाणा के बॉर्डर पे है, अंडर कंट्रोल ऑफ दिल्ली, ये दिल्ली के कंट्रोल में है। चर्चा में क्यों है, इससे संबंधित कथनों को देखें, है ना। क्वेश्चन इज, ये अपनी रीस्टोरेशन को लेकर चर्चा में है। रीस्टोरेशन, रिजुविनेशन, उसको लेके, ठीक, क्योंकि ये बिल्कुल रिस्टोर हो चुकी है।
रिस्टोरेशन डन इसलिए चर्चा में है। एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने दिल्ली और हरियाणा गवर्नमेंट को कहा कि भाई आप इसके ईज ऑफ रिजुविनेशन को, रिजुविनेशन की प्रोसेस को ईज करें और एक्टिवली करें। ध्यान सुनना, ठीक। Lake is fed by Sahibi river. पूरे दिल्ली के बगल में गुरुग्राम है, गुड़गांव है, पूरे उस रीजन का सीवेज इस झील को जाके पॉल्यूट करता है। गाइस पहले ये झील बड़ी थी, है ना, और यमुना से कनेक्ट थी थ्रू नजफगढ़ ड्रेन, लेकिन बार-बार दिल्ली के उस क्षेत्र में बाढ़ का आना और बार-बार flood control department of Delhi का उस रीजन में चेंज करना, वो रिस्पॉन्सिबल है कि लेक बिल्कुल मरने के कगार पे है। आइए जरा जल्दी से प्रकाश डालते हैं, इशू क्या है नजफगढ़ झील रिस्टोरेशन का। गाइस हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। कहीं से आपको झील दिख रहा है, झील में आप ट्रैक्टर चला रहे हो, ये इंसान क्या क्या न करता है। See the water bodies, how it is polluted. It is a trans-boundary wetland located at border of Delhi and Haryana. मरती हुई साहिबी रिवर, गाइस ये जो साहिबी रिवर है ये राजस्थान और हरियाणा के बॉर्डर अरावली पर्वत से निकलती है, जो अब मर रही है, डाइंग रिवर है, ठीक। उसी का पार्ट है Najafgarh drain, 41 kilometre long drain, Delhi NCR का most polluted region, south west Delhi और हरियाणा में मौजूद है, ठीक। Najafgarh lake is under control of Delhi, ये आपको दिख रहा है नजफगढ़ लेक, ये आपको बगल में दिख रहा है गुड़गांव, ये आपकी दिल्ली, एनजीटी ने हरियाणा और दिल्ली गवर्नमेंट को कहा कि भाई एनवायरमेंटल मैनेजमेंट प्लान को स्ट्रिक्टली लागू करें, रिजुविनेट करें नजफगढ़ झील को, ईज ऑफ रिजुविनेशन को इजी करें। सोचिए, जो पहले 226 स्क्वायर किलोमीटर साइज का वाटर बॉडी था, अब मात्र 7 square kilometre. Oh my god, oh my god, 226 का घट के मात्र 7 हो गया है। See the encroachment, see the land use change. भाई जब किडनी दो के जगह पे आपके बॉडी में वन बाई टेन हो जाए तो काहे का बॉडी की मेंटेनेंस। 2021 दिसंबर को सेंट्रल गवर्नमेंट ने नजफगढ़ को ट्रांस बाउंड्री वेटलैंड किया गया ताकि ईज ऑफ रिजुविनेशन हो जाए। इस लेक का मुद्दा क्या है? Filled with sewage from Gurugram, lake is fed by Sahibi river. अभी मैंने आपसे बताया कि हर साल फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट क्या कर रहा था, लगातार ड्रेन को वाइड कर रहा था आफ्टर 1960s, ताकि दिल्ली को फ्लड से बचा पाए, और इस प्रोसेस में almost drain the lake completely. Oh my god. Sahibi river की उत्पत्ति राजस्थान हरियाणा बॉर्डर अरावलीज पे हुई। माय फ्रेंड्स, आइए जरा मुस्कुराते हुए और प्यार प्यार से झूमते हुए आगे बढ़ते हैं। मैनेजमेंट प्लान क्या है? प्लान ये है कि first notify the Najafgarh wetland under wetland conservation and management rules 2017। See the huge pressure of population. यही रूल्स इंडिया के वेटलैंड्स को मेंटेन करती हैं। Plan prohibits construction within 50 metres from the mean high flood level. अब ये अनिवार्य है क्योंकि अगल बगल कंक्रीट जंगल बन रहा है, है ना। जोन ऑफ इन्फ्लुएंस का लगभग 2140 हेक्टेयर्स हरियाणा के पास और 2600 दिल्ली के पास। Zone of influence buffer zone है जो सीजनल फ्लड को होल्ड करता है। इस क्षेत्र से वाटर यूज हो रही है फॉर एग्रीकल्चर, तो जो आपका बफर जोन है, जोन ऑफ इन्फ्लुएंस है, कोई कंस्ट्रक्शन उसमें आप अलाउड नहीं कर रहे हो। Zone is hazardous to building, ताकि सॉइल का लिक्विफेशन ना हो पाए। वाटर हाइसिंथ, ये जो बंगाल टेरर है, सोचिए आप इसे, ये एक एग्जॉटिक स्पीसीज है, एलियन स्पीसीज है, बाहर से आई हुई जाती है, ठीक। जो सेकेंड मेन फैक्टर है responsible for loss of biodiversity. आगे और देखिए, the lake supports number of bird species. Screen पर देखिए आप, सारस क्रेन देखा है आपने, इजिप्शियन वल्चर दिख रहा है आपको, ग्रेट स्पॉटेड ईगल नीचे दिख रहा है आपको, स्टेपी ईगल, इंपीरियल ईगल। एक बार आप इनके इमेज देखोगे, the migratory birds using the Central Asian flyway पहले आके इस झील में आराम किया करती थी। एक समय ये साइबेरियन क्रेन का फेवरेट हॉल्ट डेस्टिनेशन था। ओ my God, but because of habitat degradation, severe pollution, अब इनका ये फेवरेट डेस्टिनेशन नहीं रहा। ये देखो आप, इंपीरियल ईगल। गाइस अब यहां ध्यान सुनना, the recent trend of UPSC my dear friend is to ask, जब से फॉरेस्ट सर्विसेज साथ साथ कंबाइन हुई हैं, to ask more and more questions, more and more questions from zone of transition. Have a look on screen. कैसे environment का पार्ट हो, Geography का पार्ट हो, करंट का साथ हो, थोड़ी एनालिसिस भी हो जाए। यही आजकल UPSC का फेवरेट डेस्टिनेशन है क्वेश्चन पूछने का, और इसी ट्रेंड पे मैं आपके लिए कड़ी मेहनत कर रहा हूं, क्योंकि nowadays it is not selection process, nowadays it is rejection process. अच्छे लर्नर्स, विद्यार्थी, स्टूडेंट ज्यादा हैं, कुछ ऐसा पूछो कि आंसर न कर पाए, और जो फिर भी कर दे उसको झमाझम आप सिलेक्शन करा दो। गाइस ये चर्चा में कॉलर वाली, कॉलर वाली चर्चा में है, कॉलर वाली कौन? A elephant, B tigress, C dog, D snake.
ये कौन सी कॉलर वाली कौन? बिल्कुल कॉलर वाली टिग्रेस, बड़े सम्मान के साथ। गाइस पेंच कहां पे है? Where is Pench tiger reserve? आप मुझे स्टेट का नाम बताएं, स्टेट का नाम बताएं, पेंच कहां पे है? पेंच में कॉलर वाली टिग्रेस की डेथ हुई। Guys what was the cause of death? आप एक बार सुन लोगे ना तो आपको याद हो जाएगा। कॉलर वाली tigress died because of A Omicron, B because of delta variant, C because of pathogen, D because of age effect, उम्र ज्यादा हो गई। ठीक, my friends, it is because of A B C D. आपके पास चार ऑप्शन है। मध्य प्रदेश के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने काफी इज्जत के साथ, this tigress was born in 2005 and died because of age effect at the age of 16, 16 वर्ष की उम्र में। माय गॉड, इसने अपने पूरे लाइफ में 29 कब्स ऑफ स्प्रिंग्स बच्चों को पैदा किया, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। सोचिए कितना प्रोजेक्ट टाइगर को कॉलर वाली टिग्रेस ने कंट्रीब्यूट किया। Super mom, called as super mom, Matram, respected mother. आइए जल्दी से इस पे चर्चा करते हैं। Have a look on screen about collar वाली टिग्रेस। नाम क्या है? Why called as spy in jungle? Tigress in Pench, ये आपको दिख रहा है इनका image. Recently died because of age. Last rites was conducted by Forest Department of MP. Died at the age of thirty, sorry 16.
ठीक, बॉर्न इन 2005, ये आपको यहाँ पे कॉलर दिख रहा है। Played important role increase in population, क्योंकि उन्होंने सुपर मॉम ने 29 कब्स को अपने लाइफ टाइम में बर्थ किया, जिसमें से कि लगभग 25 सर्वाइव कर गए थे, 4 की डेथ हुई थी। ठीक, so guys, tigress giving birth to more than 3 और 4 पब्स आर वेरी रेयर। इन्होंने फोर, फोर पब्स दिए थे। So they are called as super mom और मातरम और रेस्पेक्टेड मदर। सी कितना प्यारा इमेज है, माँ तो माँ ही होती है, है ना गाइस, माँ तो माँ ही होती है। आखिर इसे हमने कॉलर वाली टिग्रेस क्यों कहा? ऑलवेज टाइगर्स के मूवमेंट को मॉनिटर करने के लिए कॉलर पहनाया जाता है। And she was the first tigress to receive collar in Pench Tiger Reserve. आमतौर पे कॉलर्स उन टाइगर्स को पहचान बनाया जाता है जो एक दूसरे हैबिटेट से लाए जाते हैं, और इस कॉलर वाली टिग्रेस ये पेंच टाइगर रिजर्व में ही इसका बर्थ 2005 में हुआ था। ये री इंट्रोडक्शन का पार्ट नहीं थी, फिर भी चूंकि इतनी पॉपुलर हो गई, एक बार बीबीसी का एक डॉक्यूमेंट्री इन पे बना। Collars are worn to tigers to monitor their movement in the jungle. First tigress to receive collar in Pench Tiger Reserve, है ना गाइस। और कॉलर्स ताकि आप उनको पहनाते हो जो अलग-अलग फॉरेस्ट एरिया से आते हैं, लेकिन ये तो पेंच टाइगर रिजर्व से ही बिलोंग करती थी, not brought from other habitat. Popularity कब हुई? जब बीबीसी के एक documentary spy in the jungle में ये फीचर हुई और ये स्टार हो गई। जिस दिन आपकी ऑल इंडिया रैंक आएगी, गाइस बिलीव मी, एक घंटे में आप इतने इंटरव्यूज दोगे, all media houses, all coaching institutes, online, offline, number of groups, NGOs आपको तुरंत स्टार बनाएंगी। थिंक ऑफ इट, ठीक। So documentary track the life of 4 of her cubs for 2 years, और इस तरह पॉपुलैरिटी हुई, विजिटर्स ज्यादा से ज्यादा आने लगे। Tiger conserves were started to conserve national animal of India. हर साल 4 साल में टाइगर्स की सेंसस होती है।
2018 में जो रिसेंट सेंसस हुई पॉपुलेशन इज 2967। अब 2022 में इस वर्ष इसका सेंसस होंगी, है ना गाइस। और आप जानते हो कि ऑलवेज ये एक मैकेनिज्म है to conserve the entire ecosystem. पूरे वर्ल्ड के 70% tigers are confined to India. Great, confined to India. 2967। Russia के पास इतनी बड़ी कंट्री 433 है ना गाइस। अगर सारे राज्यों की बात करें, MP has number 1 526, followed by Karnataka 524, then comes Uttarakhand 442। आप देख रहे हो कि हमारा प्रोजेक्ट टाइगर्स अपने आउटकम रिजल्ट दे रहा है और हम बिग कैट्स को कंजर्व करने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन गाइस क्या आपको मालूम है एक तरफ टाइगर का डेथ भी हो रहा है, ये भी मुद्दा में है। दो बातें हैं, अगर पॉपुलेशन की किसी रीजन में पॉपुलेशन के साइज को आप देखते हो तो पॉपुलेशन साइज में कितने बाहर से लाए गए, कितनों का इमिग्रेशन हुआ, कितनों की बर्थ हुई, कितने यहां से बाहर चले गए, ई माइग्रेशन हुआ, कितनों की डेथ हुई, ये दोनों घटाएंगे, ये दोनों बढ़ाएंगे, नेट इफेक्ट, नेट इफेक्ट ही पॉपुलेशन साइज को मॉनिटर करेगा। माय फ्रेंड्स, ठीक। N T C A, N T C A National Tiger Conservation Authority ने ये पाया कि 2021 में, 2021 में 126 टाइगर्स की डेथ हुई। 126 tigers died only in one year. अकेले एमपी में 44 टाइगर्स डाइड हुए इन वन ईयर 2021 में। और फिर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ, ठीक। तो ये पाया गया कि क्या कुछ लोगों ने कहा भी पॉइजनिंग हो रही है। सबसे ज्यादा डेथ एमपी में हुआ 44, देन कम्स महाराष्ट्र 26, then comes Karnataka 14। आखिर ये डेथ क्यों हो रहे हैं? जो टाइगर ग्लोबली एंडेंजर्ड है in IUCN red list, आखिर इनका डेथ क्यों हो रहा है? इंडिया के पास लार्जेस्ट पॉपुलेशन, अभी आपने देखा कि we are having 70% ऑफ टोटल। तो गाइस दूसरी तरफ रॉयल बंगाल टाइगर की आपसे बात हुई, बात और कर लीजिए, पेंथेरा टिग्रिस, टिग्रिस सब स्पीसीज है ना, native to Indian subcontinent, Sundarban is famous for that. Bangladesh के पास भी रॉयल बंगाल टाइगर है, नेपाल के पास भी कुछ है, कुछ भूटान के पास भी है। गाइस अगर इसके कारण की बात करें तो among the all habitat loss, fragmentation, destruction, poaching, human wildlife conflict, ये एक गंभीर मुद्दा का विषय है, है ना। प्रोजेक्ट टाइगर अपने रोल्स को प्ले कर रहा है, लेकिन हमें इसके पोचिंग को, हमें इसके हंटिंग को रेगुलेट करना होगा, हैबिटेट को रिस्टोर करना होगा, प्रोजेक्ट टाइगर्स को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करना होगा। आइए जल्दी से सारे पॉइंट्स पे प्रकाश डालते हैं। अकॉर्डिंग टू NTCA इन 2021 126 टाइगर्स की डेथ हुई। गाइस ऑलवेज मैं टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आपको एक ओवरव्यू दूंगा और फिर टॉपिक डील करते समय मैं आपको आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि कितना ध्यान से आपने मुझे सुना, ठीक। सो एज पर 2018 सेंसस इंडिया के पास कुल कितनी टाइगर की पॉपुलेशन है? हरी अप गाइस, कुल कितनी टाइगर की इंडिया के पास पॉपुलेशन है एज पर 2018 सेंसस? जो टाइगर की डेथ हुई, which state has reported maximum death? कौन से राज्य के पास मैक्सिमम डेथ हुई? Well done Lakshmi, well done Lakshmi. कौन से राज्य के पास मैक्सिमम डेथ हुई?
बिल्कुल Sunita, it is state of MP. आइए आगे देखते हैं। हाल ही में तो एमपी में डेथ टोल 44 की हो चुकी है और फिर इसका इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ। ठीक, कुछ डिंडोरी एरिया ऑफ एमपी में पॉइजनिंग का इशू आया। 44 death in MP, 26 in Maharashtra and 14 in Karnataka, है ना। ग्लोबली ये एंडेंजर्ड है आईयूसीएन के रेड लिस्ट में, है ना। और आप देख रहे हो कि they are living in small pockets, ये स्मॉल पॉकेट्स में ये टाइगर्स रह रही हैं। इंडिया के पास लार्जेस्ट पॉपुलेशन है 2967 as per 2018 report. MP is having highest number followed by Karnataka. ये मैंने आपको बताया। Bengal tiger Panthera tigris tigris native to Indian subcontinent. ठीक, अगर मैं इसकी बात करूं तो 300 टू 500 बांग्लादेश में है, नेपाल में भी है और भूटान में भी मोर देन 100। ये सिर्फ इंडिया में सीमित नहीं है। क्लियर? कारण क्या है इसके लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी का? हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, न रहेगा घर तो कैसे रहेंगे जीव, पोचिंग, हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन और ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट भी एक इंपॉर्टेंट गाइस रोल प्ले कर रहा है। ऑलवेज इन बातों को रिकॉल करेंगे। NTCA was established in December 2005 on recommendation of Tiger Task Force constituted by Prime Minister of India, ताकि प्रोजेक्ट टाइगर्स को हम अच्छे से मैनेज कर पाएं और इंडिया के टाइगर रिजर्व्स को हम ऑब्जर्व कर पाएं। गाइस ध्यान से सुनना, रिपोर्ट में ये पाया गया कि मोर देन 50% डेथ नेचुरल है, मोर देन 20% because of poaching, ठीक, ड्यू टू इलेक्ट्रोक्शन। ये एनटीसीए की रिपोर्ट है। कुछ रोड और ट्रेन के हिट्स ये भी आप देख रहे हो। Project tiger was launch on 1 April 1973 को ये लॉन्च हुआ। और सी द इफेक्ट, अगर हमें इस टाइगर को बचाना है तो मैंने आपसे बताया है कि पूरे इकोसिस्टम को बचाना है। Guys there is application M M stripes.
M Stripes is an app to track, upload and geotag images. तो किससे संबंधित है ये देखिए आप। तो प्रोजेक्ट टाइगर की बात आपसे हुई है ना गाइस। गाइस मैंने आपसे बताया कि इस सीरीज में हम लोग environment और Geography, गाइस अभी हाल ही में टोंगा बहुत न्यूज में था, टोंगा वाज इन न्यूज, ठीक। Tonga is present in which ocean? कौन से ओशन में है? Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean, none. ठीक, कहां पे ये स्थित है? It is a country in the Pacific. इतनी झमाझम यहां पे वॉल्केनो हुई, झमाझम यहां पे वॉल्केनो हुई पैसिफिक ओशन में, इसने सिस्मिक सी वेव्स, भूकंप से उत्पन्न समुद्री धाराओं को जेनेसिस किया। गाइस ये सुनामी ने बहुत ही बीचेस में, उसके सराउंडिंग रीजन्स में डैमेज करने का प्रयास किया। Rise and fall in water. आइए देखते हैं volcanic eruptions in Tonga. Guys आज 5:30 पीएम हम लोग unacademy के लर्निंग ऐप पे एमसीक्यूज स्टार्ट करेंगे। वहां भी आप बहुत सारी बातों को सीखोगे। Always it is going to be very very beneficial. तो आप 5:30 पीएम unacademy के लर्निंग ऐप पे आज टुडे ज्वाइन करना, जरूर ज्वाइन करना। Use code Ajit live to unlock the session. बात साढ़े पांच बजे की हो रही है और रात 9 बजे यूट्यूब चैनल पे आपसे गाइस मुलाकात होगी। फिलहाल आइए जरा इस टॉपिक को कंप्लीट करते हैं। ये देखो आप, under water volcano erupted in Tonga, country in Pacific called as Hunga Tonga, Hunga Ha'apai volcano.
है ना। Eruption was huge and loud, इतने पानी के अंदर, लेकिन eruption was heard in Tonga. और जब भूकंप, अ, वॉल्केनो हुआ, अर्थक्वेक आया, सो क्या हुई, सिस्मिक सी वेव्स, सुनामी उत्पन्न हुई। ये देखो आप, volcano has been erupting for some days, smell of ammonia, sulphur was found. Volcano कहाँ प्रेजेंट है? सिस्मिकली एक्टिव एरिया में ये वॉल्केनो प्रेजेंट है। आगे और समझेंगे। ये देखिए आप, the volcanic eruption created tsunami waves in nearby beaches and regions around the Pacific. Tsunami waves caused by this type of volcano are called meteo tsunami waves. Prelims में मीटियो सुनामी वेव्स के बारे में क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान से सुनना। Meteo tsunami waves are caused by instant change in pressure caused due to collapse of part of volcano. और ये आप देखें, ये आप देखें अपने स्क्रीन पे, Meteo tsunami waves are caused by instant changes in pressure that leads to displacement of large amount of water. Guys, Hunga Tonga एक पॉलिनेशियन कंट्री है। पैसिफिक में चुन्ने मुन्ने नन्हे मुन्ने छोटे छोटे ग्रुप ऑफ आइलैंड्स हैं, माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया, पॉलिनेशिया, उसी में एक पॉलिनेशियन कंट्री है। Hunga Tonga is volcanic island, Tonga में है, एक पॉलिनेशियन कंट्री है, आर्किपेलागो है, 169 island, surrounded by New Caledonia, Vanuatu in west, Fiji, Futuna and Wallis in north west, Niue in the east and Kermadec New Zealand in the south west. इतनी इंफॉर्मेशन के बाद आइए जरा मैं आपको एक ए के एस खूबसूरत से छोटे से आइलैंड को आपको दिखा दूं। ये देखो आप, दो अलग अलग आइलैंड है। One is Hunga Tonga, other is Hunga Ha'apai. Hunga Tonga and Hunga Ha'apai are two separate island. और जो ज्वालामुखी हुआ उसने दोनों को दुखी किया, दोनों को मर्ज कर दिया।
Under water volcano recent eruption has occurred that merges two island. ये कर्माडेक वॉल्केनिक आइलैंड आर्क का पार्ट है। ये देखिए आप guys, Hunga Tonga and Hunga Ha'apai, question बनेगा, Hunga Tonga and Hunga Ha'apai were recently in news. ये देखो आप कैसे बीच में ज्वालामुखी ने volcanic two separate islands, volcanic eruption merged the two islands. Recent eruption had occurred in this underwater volcano that merges. Volcano is a part of Kermadec Island volcanic arc. Guys, आगे और समझते हैं। Kermadec Island volcanic arc sub tropical island arc है साउथ पैसिफिक ओशन में, south west of Tonga and north east of New Zealand. अभी मैंने आपको एक सीरीज बताया था कि न्यूजीलैंड लॉस्ट आइलैंड जियालैंडिया का पार्ट है। जियालैंडिया लॉस्ट कॉन्टिनेंट, लॉस्ट कॉन्टिनेंट जो खो गया है कॉन्टिनेंट, उसका पार्ट है Zealandia, located in subduction zone. Subduction zone वो होती है, प्लेट टेक्टोनिक्स में पढ़ाया मैंने आपको कि denser plate, oceanic plate subduct करती है below continental plate. O for oceanic, C for continental. They are floating over a layer called as asthenosphere. ठीक, तो हुंगा टोंगा हुंगा हापी कैसे बना? पैसिफिक प्लेट सबडक्ट कर गया Indo Australian plate. My god, largest plate कौन? पैसिफिक। अर्थ का 20% सरफेस एरिया को ऑक्यूपाई करता है। Guys have a look here, ये देखिए आप, कर्माडेक आर्क आपको दिख रहा है, ऑस्ट्रेलियन प्लेट आपको दिख रहा है, न्यूजीलैंड का पार्ट आपको दिख रहा है, पैसिफिक प्लेट आपको दिख रहा है, फिजी टोंगा ट्रेंच आपको दिख रहा है। आइए जरा और समझते हैं। सबडक्शन अकर्स कब? When heavier plate, larger plate got subducted below the lighter one.
Volcanic arc chain of volcano है, formed above subducting plate. Hunga Tonga Hunga Ha'apai were formed as Pacific plate subduct the Indo-Australian plate. Guys, हम इतने पे आज के session को वाइंड करेंगे। My friends, listen, on this YouTube channel daily at 11 a.m. we are going through live session annual current affairs. Annual current affairs हम लोग कर रहे हैं। Second, on this channel 9 PM Shankar IAS, Shankar IAS environment complete series is going. 5:30 PM on your Unacademy learning app free live session. गुरुजी रुलाओगे क्या? Here we are doing MCQs. कितना मेहनत करते हो आप? Don't forget to use code Ajit Live. Guys, just मेरे साथ बने रहें और मुझे तुरंत बताएं और तुरंत बताएं कि क्या आपको लिंक टेलीग्राम चैनल में दिखा। अगर आपको लिंक दिखेगा, अभी मैं तुरंत शेयर कर रहा हूं, अगर आपको लिंक दिखेगा, most important MCQs on environment and geography, 4th Feb 5:30 PM। क्या करना है आपको? लिंक को ओपन करना है गाइस, ओके। और क्या करना है? यूज करना है code Ajit live, okay. Forward to unlock, please check in Telegram channel Ajit Tiwari sir at the rate general studies. देखिए जरा गाइस, विद्या यहां पे आप डाइवर्स टॉपिक सीखोगे, ठीक गाइस। प्लीज चेक, क्या आपको लिंक दिखा? Yes no, please check. अपने अपने ग्रुप में शेयर करेंगे। अनलॉक करने के लिए use code Ajit live to unlock free special class today at 5:30 PM। Guys मिलते हैं आपसे साढ़े पाँच बजे अपना।